कहते हैं कि चुनाव छल और बल से जीता जा सकता है। शायद यही वजह है कि लखनऊ खंड के शिक्षक स्नातक चुनाव में धुरंधरों ने अपनी जीत फतेह करने को शिक्षित मतदाताओं को चकमा देने के लिए हुबहू नाम के उम्मीदवार खड़े कर दिए हैं। इससे नामचीन प्रत्याशियों को सफाई देनी पड़ रही है और मतदाताओं को समझाना पड़ रहा है कि उन्हें किस नंबर पर मत देना है। तो शुरुआत करते हैं स्नातक एमएलसी चुनाव की। मतदान को चंद घंटे ही बचे हैं। पोलिंग पार्टियां बूथों के लिए रवाना हो चुकी हैं। कुल 24 उम्मीदवार मैदान में हैं। इनमें बैलेट क्रमानुसार इंजीनियर अवनीश सिंह, ब्रजेश कुमार सिंह, राम सिंह राणा, वकील अहमद अंसारी, नीलम सरोज, पंडित मनीष महाजन, अजय कुमार श्रीवास्तव, अवनीश कुमार, आशीष कुमार आर्य, एजाज अहमद नकवी, कांति कुमार, कांति सिंह पत्नी एसपी सिंह, क्रांति सिंह, चंद्रमण सिंह, जगजीवन सिंह, बाबा हरदेव सिंह, ब्रजकिशोर शुक्ला, बीके शुक्ला, मनोज कुमार वर्मा, मोहम्मद रिजवान, विजय कुमार सिंह, श्रवण कुमार त्रिपाठी, डॉक्टर सत्येंद्र कुमार पांडे, सुरेंद्र कुमार गौतम, हरीश कुमार शुक्ला हैं। प्रत्याशियों के नामों की फेरिस्त पर नजर डालें तो वर्तमान एमएलसी कांति सिंह के हुबहू नाम के कांति कुमार, क्रांति सिंह कैंडिडेट चुनाव अखाड़े में हैं। इसके अलावा भाजपा उम्मीदवार इंजीनियर अवनीश के सेम नाम कैंडिडेट अवनीश कुमार भी चुनावी समर में हैं। कुछ ऐसा ही हाल शिक्षक चुनाव के प्रत्याशियों का भी है। इस चुनाव में भी उमाशंकर चौधरी पटेल, उमेश द्विवेदी, उमाशंकर चौधरी, डॉक्टर मनोज कुमार पांडे, doctor Mahendra Nath Rai, doctor RP Mishra, doctor Rakesh Kumar Shukla, Shah Alam Khan, Sohan Lal Verma, Havaldar Singh Yadav अखाड़े में हैं। इनमें भी उमाशंकर चौधरी पटेल व उमाशंकर चौधरी नाम के कैंडिडेट हैं। राजनीतिक पंडितों की माने तो अब साधारण आम आदमी के लिए चुनाव लड़ना बस की बात नहीं है। ये चुनाव अब छल बल के होकर रह गए हैं, इसलिए चुनाव जीतने के लिए कैंडिडेट्स द्वारा छल बल का सहारा लिया जाता है, क्योंकि बगैर इसके नैया पार लगाना संभव नहीं है। शायद यही वजह है कि शिक्षक स्नातक चुनाव में दिग्गजों ने सेम नाम के कई कैंडिडेट चुनाव मैदान में उतार दिए हैं, जिससे कि वोट देते समय मतदाता कंफ्यूज्ड हो जाए और उनके वोटों का विभाजन हो जाए।
बैलेट पेपर में सेम नाम के कैंडिडेट होने के कारण प्रत्याशियों द्वारा मतदाताओं को यह बताना पड़ रहा है कि बैलेट पेपर में उनका फला क्रमांक है और आवंटित क्रमांक के सम्मुख ही अपना प्रथम वरीयता में अपना वोट दें।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.